फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है कि इन फिगर जो फिगर आपको गिवन है area D R C area D R C equals to area D P C D P C ये एरिया इक्वल है। और area B D P B D P ये जो ट्रायंगल बनेगी, इसका area A R C triangle A R C के इक्वल है। शो करना है कि जो क्वाड्रिलेटरल हमारे पास है ABCD और DCPR ये दोनों ट्रेपीजियम। तो ट्रेपीजियम कैसे बनेगी? अगर ये अपोजिट साइड इक्वल हो जाएँगी, ए बी डी सी के इक्वल हो जाएगी, सॉरी पैरेलल हो जाएगी, तो ये ट्रेपीजियम बन जाएगी। डी सी और आर पी पैरेलल हो जाएँगी तो ये दूसरी जो क्वाड्रिलेटरल है ये भी ट्रेपीजियम बन जाएगी। तो हमें प्रूव करना है कि ए बी पैरेलल हो जानी चाहिए डी सी के और डी सी पैरेलल हो जानी चाहिए आर पी के। अगर ये कंडीशन हम प्रूव कर देते हैं तो ट्रायंगल जो क्वाड्रिलेटरल्स हमारे पास हैं वो ट्रेपीजियम हो जाएँगी। तो हम पहली कंडीशन पे आते हैं कि एरिया डी आर सी, तो डी आर सी अगर आप देखें तो डी आर सी ये है, ये डी आर सी है, ये जो एरिया है वो डी पी सी के इक्वल है, ये जो ट्रायंगल है, ये दोनों एरिया आपस में इक्वल हो गए। तो हमारे पास एक थ्योरम आती है कि ट्रायंगल जिनका एरिया इक्वल हो और वो सेम बेस के ऊपर हो, बेस इसमें डी सी आएगा, तो वो दोनों जो हैं वो सेम पैरेलल के बीच में आती हैं। पैरेलल के बीच का मतलब हो गया कि डी सी और आर पी पैरेलल हो गए, तो ये कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। तो क्या हो गया, DCPR जो है DCPR trapezium बन गई। ये हमारी पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। अब हम दूसरी कंडीशन के ऊपर आते हैं कि BDP, अगर आप देखें BDP ये वाली ट्रायंगल है, ये बड़ी जो ट्रायंगल है BDP, ये वाली पूरी ट्रायंगल है, और दूसरी जो ट्रायंगल हमारे पास है A R C, A R C ये वाली ट्रायंगल है, पूरी ट्रायंगल, और इन दोनों का एरिया इक्वल है। और इस इन इन ट्रायंगल में अगर आप देखो तो ये जो ट्रायंगल बन रही है DCP और DRC, ये इन्हीं के बीच आ रही है और दोनों का एरिया इक्वल है। अगर हम दोनों ट्रायंगल्स को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ए आर सी में से अगर हम D R C, A R C जो हमारे पास एरिया है, इसमें से अगर हम D R C area subtract कर देते हैं तो हमारे पास जो एरिया रह जाएगा वो रह जाएगा A D C, area A D C. और दूसरा अगर हम देखें BDP से, एरिया BDP से हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं एरिया DPC, area DPC, तो ये हमारे पास रह जाएगा area BDC, BDC। अब क्योंकि ये देखिए ए सी, ए सी आर और B D P area equal थे, उन दोनों से हमने इक्वल एरिया सब्ट्रैक्ट किया, तो ये जो ट्राइंगल्स का एरिया बचा ये आपस में इक्वल रहेगा। Means area A D C जो है वो इक्वल हो जाएगा एरिया बी डी सी के। तो जो हमारे पास ये ट्राइंगल बनी, ये वाली जो ट्राइंगल्स हैं इनका एरिया आपस में इक्वल हो गया जो हमारे पास ये बची है। तो एरिया ए डी सी और area B D C equal हो गया। तो फिर वही कंडीशन लगी कि ट्राइंगल जिनका एरिया इक्वल है और जो सेम बेस के ऊपर लाई करती हैं तो वो बिटवीन सेम पैरेलल आएंगी। सेम पैरेलल का मतलब हो गया A B parallel to D C हो जाएगा। तो अगर ये पैरेलल डी ये पैरेलल हो गई आपस में तो ABCD भी क्या बन जाएगी, एक ABCD भी एक ट्रेपीजियम होगी। ये इसका आंसर है। Thank you.